जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में दोस्तों आज हम आपको बताएंगे CRPF paramedical staff के physical के बारे में। CRPF paramedical staff के physical शुरू हो चुके हैं और हम जो आपको जानकारी देंगे वो 14 और 15 दिसंबर के physical की जानकारी देंगे, यानी कि 14 और 15 दिसंबर को physical किस तरीके से हुआ है। और जो जानकारी हम आपको प्रोवाइड कराने वाले हैं वो काफ़ी सारे सेंटर की प्रोवाइड कराने वाले हैं। हमारी बात दोस्तों कई सारे कैंडिडेट से हुई है जिनके अलग-अलग सेंटर थे और अलग-अलग उनके physical हुए हैं। उन्होंने अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर किया है, वही जानकारी हम आपको इस वीडियो में प्रोवाइड कराएंगे कि उनके साथ क्या-क्या हुआ physical सेंटर पर, वहाँ पर एक ग्रुप में कितने कैंडिडेट को दौड़ाया जा रहा है, कितने फेल हो रहे हैं और क्या-क्या वहाँ पर चेक किया जा रहा है। कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, इसलिए आप वीडियो को लास्ट तक देखें। साथ ही दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि यदि आप भी अपने physical की जानकारी को शेयर करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो में कमेंट कर सकते हैं, आपको हमारा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा या आप आपको आप जो है हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर आ सकते हैं, वहाँ पर हम आपको जो है अपडेट दे देंगे, वहाँ पर हम आपसे जो है कॉन्टैक्ट कर लेंगे। आप भी अपने physical की जानकारी को शेयर कर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों जो physical हुआ है वो किस तरीके से हुआ है और वहाँ पर क्या-क्या कराया जा रहा है। चलिए दोस्तों सबसे पहले स्टेप बाय स्टेप बात करते हैं कि स्टार्टिंग में वहाँ पर क्या होगा और किस तरीके से वहाँ पर अब हुआ है। सबसे पहले दोस्तों मॉर्निंग में छः बजे आपकी एंट्री होगी। एंट्री होने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपका जो है एडमिट कार्ड चेक किया जाएगा। एडमिट कार्ड चेक करने के बाद दोस्तों वहाँ पर आपका जो है ग्रुप बनाया जाएगा। जितने भी कैंडिडेट आए होंगे वहाँ पर दोस्तों उनको डिवाइड किया जाएगा तीस तीस चालीस चालीस के ग्रुप में, यानी तीस और चालीस कैंडिडेट का एक ग्रुप बन रहा है। ग्रुप बनाने के बाद दोस्तों आपको जो है रनिंग के लिए तैयार किया जाएगा। रनिंग से पहले दोस्तों आपकी वहाँ पर हाइट मापी जाएगी। हाइट मापने के बाद दोस्तों आप सभी को दोस्तों रनिंग के लिए बिठाया जाएगा। रनिंग के बाद दोस्तों आपकी जो रनिंग होगी वो ग्राउंड पर हो भी हो सकती है और रोड पर भी हो सकती है, क्योंकि दोस्तों जो हमारी बात हुई है वो काफ़ी सारे कैंडिडेट से हुई है, तो उनके जो अलग-अलग रनिंग हुई है। कुछ कैंडिडेट के जो है ग्राउंड पर हुई है जिसका जो चक्कर है वो 400 मीटर का है, कुछ कैंडिडेट की जो ग्राउंड पर ही हुई है लेकिन दोस्तों उनका जो चक्कर था वो 800 मीटर का था, उनको सिर्फ दो राउंड लगाने थे। कुल मिलाकर दोस्तों आपकी जो रनिंग है वो कहीं पर भी हो सकती है, सिर्फ आपकी जो रनिंग है वो 1600 मीटर है। 1600 मीटर रनिंग के लिए दोस्तों आपको जो है साढ़े सात मिनट का टाइम मिल रहा है, यानी कि 1600 मीटर रेस के लिए आपको फुल टाइम दिया जाएगा जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन में दिया गया है। जो कैंडिडेट रेस क्वालिफाई कर लेंगे उनका हाई जंप होगा और लॉन्ग जंप होगा। हाई जंप और लॉन्ग जंप के लिए तीन तीन चांस दिए जा रहे हैं। यदि कोई कैंडिडेट एक बार में क्वालिफाई नहीं करना नहीं कर पाता है तो उसको वहाँ पर दोबारा मौका दिया जाएगा, लेकिन तीन बार से अधिक मौका नहीं दिया जा रहा है।
यानी कि तीन बार से आपको अधिक जो है वहाँ पर कूदने नहीं दिया जाएगा। यदि आप तीन बार में क्वालिफाई करते हैं तो आप पास हैं, वरना आपको वहाँ पर रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अधिकतर कैंडिडेट दोस्तों पास हो रहे हैं, कोई भी कैंडिडेट रनिंग में फेल नहीं हुआ है, क्योंकि तो वहाँ पर टाइमिंग दी जा रही है वो साढ़े सात मिनट दे दी जा रही है। उसके बाद आपका high jump, long jump, long jump के बाद दोस्तों आपका जो physical का प्रोसेस है वो पूरा हो जाता है। आपकी फिर से दोबारा हाइट मापी जाएगी। हाइट दोस्तों आपकी दोबारा इसलिए मापी जाती है क्योंकि तो दोबारा हाइट मापी जाती है जो कैंडिडेट रनिंग क्वालिफाई कर लेते हैं उनकी हाइट को वहाँ पर लिखा जाता है। पहले दोस्तों वो हाइट नहीं लिखते हैं, सिर्फ ऐसी मेजरमेंट कर लेते हैं। दोबारा आपकी हाइट मापने के बाद दोस्तों आपकी जो हाइट है वो लिखी जाएगी, आपका चेस्ट मापा जाएगा हाइट मापने के बाद। जैसे ही आपका चेस्ट मापा जाएगा, जो कैंडिडेट क्वालिफाई हो जाएंगे उनका वहाँ पर एक फॉर्म फिलअप कराया जाएगा और आपके डॉक्यूमेंट चेक होंगे। ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं है, सिर्फ आपके नॉर्मल डॉक्यूमेंट चेक होंगे। नॉर्मल डॉक्यूमेंट चेक होने के बाद दोस्तों आप सभी के वहाँ पर बायोमेट्रिक होंगे, यानी कि फिंगरप्रिंट लगेंगे आपके। फिंगरप्रिंट होने के बाद दोस्तों आपका जो physical का प्रोसेस है वो पूरा हो गया है। आपको वहाँ पर एक रिसीप्ट दे दी जाएगी। कुछ सेंटर पर रिसीप्ट नहीं दी गई है कि आप क्वालिफाई हैं या नहीं है, सिर्फ आपका जो है बायोमेट्रिक हो गया तो वो आपके लिए काफ़ी है। आपको सेंटर पर रिसीप्ट दे भी जाएगी, नहीं भी दी जाएगी, यानी कुछ सेंटर पर मिल रही है, कुछ पर नहीं मिल रही। तो इसलिए आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, उसकी कोई आवश्यकता नहीं है। जो आपका एडमिट कार्ड है अगले स्टेप के लिए वो आपका आ जाएगा, आप टेंशन ना लें। तो दोस्तों यही आपका प्रोसेस रहा है। इसमें दोस्तों अधिकतर जो कैंडिडेट है वो क्वालिफाई हो रहे हैं, कोई भी कैंडिडेट फेल नहीं हुआ है रनिंग में। और रनिंग के लिए आपको पूरा टाइम मिल रहा है, आपका एडमिट कार्ड चेक होगा, तीस तीस कैंडिडेट का ग्रुप बन रहा है, आपकी हाइट मापी जाएगी, रनिंग के बाद हाइट मापी जाएगी। रनिंग में अधिकतर कैंडिडेट पास हैं, कोई भी कोई फेल नहीं है। उसके बाद आपका जो है हाई जंप है, लॉन्ग जंप है, उसके बाद आपका फॉर्म फिलअप नॉर्मल, और उसके बाद दोस्तों आपके बायोमेट्रिक, बायोमेट्रिक के बाद दोस्तों आपको वहाँ पर वापस घर भेज दिया जाएगा। ये दोस्तों आपका physical का प्रोसेस है। यदि दोस्तों आपका अब भी कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं, आपके कमेंट का जवाब मिल जाएगा। यदि आप अपने physical की जानकारी शेयर करना चाहते हैं तो आप कमेंट कर दीजिए, हम आपको कॉन्टैक्ट कर लेंगे। लगातार जानकारी पाने के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, लगातार हम आपको जानकारी प्रोवाइड कराते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।